स्वामी जी के प्रेरग विचारों को आगी पढ़ते हुए हम आ रहे हैं उनके राजयोग के विचारों के बाले में और यहां पर हमें जो उनका राजयोग का एक महत प्रसिद्ध कोट है उसको लेना है लेकिन उसके पहले एक राजयोग कोवन ने प्रस्तावना के रूप से प्रस्तावना में कोशिश करते हैं तो मेरे कोशिश कर रहा हुँ कि अगर मैं आपको जब एक गब कर दो में यहां पे आपी इसहके अपि यह प्रास्तावन है पुस्टाओ गरें ने और इस प्रास्तावन का प्यास कोन एक पूरफेस है नहीं सेँंद प्राज्यक को श्र्वादर में वो कैटे की जैसे ही सिस्ट दॉन फिस्टी विए इस इस दॉन फिस्टी विए इस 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 जब से मानवी इपियास की शुरुवात पर तब से इसे कोई बहुत अनुखे के बारे में हमेशा कजिन को इसलिख शुरुके बता गया है क्या मानवी के साथ हुए dedic और अधुनिक जगत में इस के बारे में कोई भी कमी कमि नहीं है हमेशा इस प्रकार के अनुख्यची वारे में लोग कहते वाहने हुए इसके मारमी काई सार ए बास्त मास आप आप अपंधस भी इमतीरश इर, वो तो मेट वालीक आपम झीरएंट, इन्रॉड़िटेश्य ऐ प्रेडों सॉपनीट ने इन्रेंगाने हैं। यह वो सब्सक्राइब। But what do you do to imitate? Is it not the sign of a candidate scientific mind to throw overboard anything without proper investigation? Surface scientists, unable to explain the various extraordinary mental phenomena, strive to ignore their very existence. They are, therefore, more culpable than those who think that their prayers are hissed by beings above the crowds, and then those who believe that their petitions will make such things change the course of the universe. Swamiji आमको बता रहे है कि हो सकता है इसमेचे कुछे लुगो के वल एक प्रकार की कि किसीने imitation किया हो, किसी का एक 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 उसका ही स्वाम किया हो, और अच्छा हो, यह सब हो सकता है. लेकिन जब तक कोई असली चीज नहीं होती, तक तक कोई उसका अनुकरन करने का भी प्रहत नहीं नहीं करता है. तो एक वैद्नानिक मन होने या वैद्नानिक रुष्टिकों का यही व्यत्व कोना चाहिए, कि हम इसका पूरी तरह से सौशोदन करें, ना कि उसको केवल बाहर में रखते हैं, उसको नहीं हम लोग क्यों कि इसमें नहीं कर पाते हैं, इसलिए ऐसे सारे एक्स्टॉर्णरी जो मन के अनुभो है, उनको हम लोग बिल्कुल नजर अंदास करेंगे, इसलिए जिनको ऐसा लगता है कि थोड़े से यह सुपरस्टिशस है, अंदविश्वासी है, या कोई ऐसे लोगों से आरे जिनको हम अप्रगत मानते हैं, या फिर यह कोई चमतकार जो है वो सिर्फ एक प्रकार के अध्यान के कारण हो रहे हैं, तो इस प्रकार की विज्ञानिक अंधर्श्यद्धा भी जो पारंपरीक अंधर्श्यद्ध है, कि हमारी प्राथवनाम का कोई तो आसमान से रिगवाब दिता है, इससे और कोई अलग नहीं है, एक पुरानी अंधर्शद्धा की अग ग्विज्ञानी पर एक अंधर्शद्धा की जैसे हो गया है कि विज्ञान नहीं मानता है हम उसको नहीं मानता है लेकिन हमकोद उसके लिए कोई विचा लिया संशदन करने के स्थिती में नहीं है और इसलिए later have to excuse of ignorance or at least of a definitive system of education which has taught them dependence upon पहले जमाने में उनके सकते शिक्षा का अभाव ताइस के इसे इसे इसका नेकिन आगी के जमाने ने जो बईन्या लिगमी इस प्रकार के अम अधश्रा दर्ते हैं तो उसका कोई भी ताथ पर यह या उसका कोई भी आधार नियुक्ता हूँ. So for thousands of years such phenomena have been studied, investigated and analyzed. The whole ground of the religious activities of man have been analyzed and the practical result is the science of राश्योगा. तो इस प्रकार के अनगों, हाजारों वर्शो से उसका भेहस किया गया, सौंशोद में किया गया उसमें से कुछ का परिय निकाले गए और उस प्रकार से अलग से एक शाख्ः ज्यान की शाख्ः एक विज्यान उसका बनाया गया, जिसको राजियोग कहे ते. Rajiv does not after the unpardonable manner of some modern scientist, deny the existence of the facts which are difficult to explain. On the other hand, it gently yet in no uncertain terms is the superstitious that miracles announce us to pray as and powers of faith. Though true aspects are not rendered comprehensible to the superstitious explanation of attributing them to the agency of a being or beings above the Glouc . It declares that in each man is only a conduit for the infinite motion of knowledge and power that lies behind mankind. इसलिए ये जो एक supply है, it teaches that desires and wants in a man, that the power of supply is also in man and that whatever and whenever a desire, a want, a prayer has been fulfilled, it was out of this infinite medicine that the supply came and not from any supernatural view. तो ये योग हमें ये सिखाता है, कि हर व्यक्ति में ही एक अमरियात शक्ति है, जिसके वज़े से वो अपने सारी इच्छाओं को पूर्टी कर सकता है, उसके लिए कोई आकाशस्त है या कोई बहुत ही हम कह सकते है, पानवता से अतिमानवता की तो पूर जाने वाले तही भी शक्ति की कोई भी आवशक्ता नहीं होती है, जब इस प्रकार से उसको वो एक उनके हात में सब छोड़ कर भाई के वातावरण में या अंध्रिश्वास के वातावरण में गए, तभी से हमारा अध्यात्मिक पतन शुरू हो गया, अध्योवती शुरू गई, इन प्रेंद शुपरनेशनल से दे योगी, बट तेरा अध्य नेचर, ग्रॉस मेनिफेस्टेशन और सटल मेनिफेस्टेशन सुपरनेशनला इसे कुछ चीज होती नहीं है, लेकिन प्रकृती का एक स्थूल जगत स्थूल उसके अभिरभाव होते हैं और सुछ्श्म अभिरभाव उसके आपको जो परिणाम दिखते हैं, वो स्थूल रहेगा, ये वากिन आपको सुछ्म प्रकृतर से होती है, जीचन प्रकृतम उनका ही मिक्सद है कि आत्मा को मुक्त करना है उसको पुर्णता की दरफ लेके जाना है परफेक्शन तरह यही योग की सारी गाथा या उसका महत को उसका मारव है कि पुर्णदा की तरह जाए उसलिए सांथ्यों या वेदान तो हो या कुई भी हो योग हो वही एक प्रकास से उस तरफ देखते हैं सिर्फ उनके मारवे अलग लग देख सकते हैं और यह जो पतंजली योग सुत्र से जो सारी सुत्रों उसके इकट्या और इसलिए पहला पाट जो है पुस्तक का उसमें कई सारे प्रस्तुत लेखक्तिनग स्वामी वेकार्णा ने जो नियॉर्क में लिख चल गी उनका सारा भाव उसमें आता है और उसका जो दूसरा भाग है उसमे पतंजली शुत्रों का एक प्रकार से भाषा तक होज़टिया है और इसके ऊपर कोई टिपनी या उसके उपर भाष्य कीया है इस प्रकार से बहुत ही सुन्दर आसान और खिरिभी बहुत ही सरल और चोटा अकार होने वाली एक कुस्तक स्वामी के जिससे हमारे सक्ष्यों पर बहुत ज्यादा उनने वहा प्रभाव और उतकार किये हैं किस प्राकार सी उनकों संशीकत हुआ, लेकिन उसके सारे मेहतोपन मुद्दों के साथ उसको रखा गया। और इसलिए जिस प्रकार से पतंजली की सिस्टिम थी वो कि सारी पतंजली का सारी उत्म थे वो सांख्य दर्शन पर ही थे फोड़ा-कड़ा फर्रक्री पर दिखते हैं। और दो मैं तो प्राइब यह है कि पतंजली जो पिश्टा देवता है उसके बारे में वो पहते कि हाँ यह सच है बलकि सांखे जो है इस प्रकार से परसनल गौड़ा मेरा पुद की देवता इस पर विश्वास नहीं रखते वो सिर्फ कहते कि यह एक नियरली परफेक्ट एक एक स्रामloj टता है हर सािकल की CREATION में वोसरा यह कहते है कि प्रकार स्व्चा मियात है और िस तो ऩता है और बिस्ट इस प्रफेड एक उस पॉर्बिदी नहीं पियाता है उड़ प्र Л जुझप ओटा है और इस उस जो और कि स्यस्ट परफेदिध pik 카णा है और इस परफेद इस इस इविनिती विविव बाइद नेचर एक्ट्राइट एंटनल। दो इस आइधर बाइदर बाइब और वरशिप और साइक कंट्रूल और फिलसुपी बाइब वन और मौर और अलव इस एंड दीविव इस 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 वोल पुर्ण होने की उसमें शुक्षम है कि वो पुर्न हो जाए सुकत में वह पुर्णता है leg वो प्रगट अवस्था में लाना यहीं एक जीवत का कारी यह जो दईली उसको हमें एक प्रगश प्रगट करना है यही हमारा टही ओना चैबि और यह करने के लिए अंतरगत प्रकृति और वाईव्य प्रकृति दोनों को अपने काबू में रखना और उसके उपर पुर्ण प्रेमि से कर सकते हैं आप आपके चित्तमानस के संयम से जिसके एक से कीजिए अनेक से कीजिए सब को मिलके कीजिए लेकिर अंतता मुक्त हो जाएंगे to be free, that is the goal, how you do it does not matter, और यही सारे धर्मों की हम कह सकते की उसका जो उलब भावे, वही है, यही सब कुछ है, और बाकी सारी जो उसके उपर उन्होंने अलग-अलग जो पंधतियां बिठा दी, उसके कोई नियम बिठा दे, उसके लिए उसके लिए उसके लिए आचान, विच गए, मंदिर या मस्जित या गिर्जागर बनाए गए, यह सारे बाहरी आवरण है, बाहरी उसके लिए प्रकार से मददगार साबीत हो सकते हैं, लेकिन वह अंतिम नहीं है, अंतिम यह है कि आप किसी भी इस एक मार्ग से, अनिक मार्गों से, कर्म से, धप्ति से, योग मा से, जिसको मराजयोग कहते हैं, या फिर तत्वन ज्यान से, आप उसकी अपनी नहीत जो आपका करता हुए है, आपका जो धर्म है, उसको आप पुरा कीजिए, और यही है आपका धियत, कि आपके अंदर जो देवत्व है, आपके अंदर जो इश्यत्व है, उसको आप इसी को समझते हुए हम आगे जाएंगे, आगे जाके स्वामी जी कहते हैं, ये सारा जो जो ज्यान होता है, वो अनुहा पर उसका पेस होता है, अनुहा से ही सारा ज्यान आता है, और जिसे हम एक अनुवान से आया हुआ ज्यान कहते है, वो in which we go from the less to the more general, or from the general to the particular, has experience as its basis, उसका अभी कषीने कि ये अनुवोव यही, उसका प्रकार से एक गूल भव मुद भव उना चाहिए, उसका स्वामी जी आगे आपको बताते हैं, हम सबको बताते हैं, जैसे हम आगे जाह करते रहेंगे तेकिन राजयोग की जो शुरुवात की वो किस प्रकार से थी इसका हमने आज तोड़ा सा युवरभू की लिए बहुत धन्यवाद और राजयोग एक बहुती सुदर स्वामजी की पिता भेजिस्ते बर्मयों और अज्ञें आगे जाते करें